यह मेरे पास sodium hydroxide है, इसको हमने water में अच्छे से dissolve कर लिया है और यह blue vitriol है copper sulfate.5H2O, इसको भी मैंने अच्छे से water में dissolve कर लिया है अब मैं इस copper sulfate में sodium hydroxide को add करने वाला हूँ, देखते हैं क्या होता है जब हमने sodium hydroxide को copper sulfate solution में add किया, तो इसमें कुछ गारा-गारा substance form हुआ है जो नीचे settle down हो गया है, और इसमें liquid जो पाठ है, वो हमें बिल्कुल अलग दिख रहा है मैं आपको save it करके दिखाता हूँ अब इसमें आप देख सकते हैं, यह जो jelly like structure है, यह बिल्कुल jelly की तरह जो दिख रहा है आपको, यह हमारा PPT है, जो copper hydroxide है और इसका color भी कैसा है, blue ही है, और इसमें जो थोड़ा सा liquid आपको दिख रहा है, यह sodium sulfate है